एनीग्राम परीक्षण पर प्रत्येक व्यक्तित्व प्रकार के लाभों और कमियों का वजन करके आप किस प्रकार के व्यक्ति हैं, इसके बारे में अधिक जान सकते हैं। एनीग्राम क्या है? बिल्कुल। जब मैंने पहली बार यह अजीब शब्द सुना तो मेरा भी यही सवाल था। पेंटाग्राम वह पांच नुकीला चिन्ह है जो विक्केन अनुष्ठानों के दौरान आग लगा देता है, अगर वह आपको परिचित लगता है। आपके लाभ के लिए वे एक ही चीज नहीं है। वास्तव में एनीग्राम एक व्यक्तित्व मूल्यांकन है। ये कुछ समय के लिए आसपास रहा है और कई अलग अलग धर्मों द्वारा उपयोग किया गया है, हालांकि यह पहली बार प्रकट होने पर कोई निश्चित नहीं है। ये बहुत शानदार है, लेकिन आप शायद ये जानने के लिए इंतजार नहीं कर सकते कि यह आपके बारे में व्यक्तिगत रूप से क्या प्रकट करेगा। The road back to you, an Enneagram journey to self discovery by Ian Morgan Cron बस यही करने के बारे में है। ये पुस्तक न केवल प्रत्येक प्रकार के बारे में विस्तार से चर्चा करती है, बल्कि यह भी अंतर्दृष्टि प्रदान करती है कि कैसे विभिन्न प्रकार आपके संपूर्ण व्यक्तित्व को बनाने के लिए परस्पर क्रिया करते हैं। स्वयं को खोजने के लिए ये मेरे शीर्ष तीन पाठ हैं। एनियाग्राम के नौ अलग अलग व्यक्तित्व प्रकार हैं। परीक्षण में वे विशेषताएं हैं जिन्हें विंग नंबर कहा जाता है, जो आपको अधिक स्पष्टीकरण प्रदान करने के लिए अभिप्रेत है, क्योंकि आप यह मान सकते हैं कि आपकी व्यक्तिगत विशेषताएं कई श्रेणियों में आती हैं। ये बेहतर ढंग से समझने के लिए कि आप विभिन्न परिस्थितियों में कैसा प्रदर्शन करते हैं, परीक्षण के प्रत्येक नंबर में मैचिंग स्ट्रेस और सुरक्षा नंबर होते हैं। आप कितने हैं? फिर मैं आपको सलाह देता हूं कि पहले ऑनलाइन परीक्षा देकर पता करें। जब आप गूगल एनियाग्राम टेस्ट पर दिखाई देते हैं तो इनमें से किसी एक को आजमाएं। ये नौ व्यक्तित्व प्रकार हैं और प्रत्येक पर कुछ जानकारी। पूर्णतावादी आत्मनियंत्रण और विस्तार पर ध्यान देने में उत्कृष्टता प्राप्त करते हैं। सुधार की उनकी निरंतर इच्छा के बावजूद वे अपने श्वेत श्याम दृष्टिकोण के साथ संघर्ष करते हैं। सहायक सहायक स्वाभाविक रूप से दयालु लोग होते हैं जो जरूरतमंद लोगों की मदद करना पसंद करते हैं। हालांकि रिश्ते उनके लिए महत्वपूर्ण होते हैं, लेकिन वे आमतौर पर हर किसी की भावनाओं को अपने से पहले रखते हैं। कलाकार इस प्रकार की विशेषता उस संतुष्टि से होती है जो उच्च लक्ष्यों को स्थापित करने और प्राप्त करने से आती है। वे आत्मभ्रम से ग्रस्त हैं और आत्ममूल्य के साथ उपलब्धि को समान करते हैं। रोमांटिक जीवन के दुखद और सुंदर दोनों पहलुओं से संबंधित है। कभी कभी वे अपने अकेलेपन के कारण उदास हो जाते हैं। अन्वेषकों की प्राथमिक विशेषता ज्ञान के प्रति प्रेम और इसे साझा करने की इच्छा है। चूंकि वे स्वाभाविक रूप से स्वतंत्र हैं, उन्हें सहायता मांगना मुश्किल लगता है। वफादार, यदि यह आपका वर्णन करता है तो आप दूसरों की मदद करने के लिए समर्पित हैं। हालांकि स्थिरता, समुदाय और नियम महत्वपूर्ण हैं, लेकिन अगर उन्हें धमकी दी जाती है तो आपको अपनी चिंता को नियंत्रित करना मुश्किल हो सकता है। उत्साही यूथ प्रिय, पार्टी की जान और हमेशा उत्साहित रहने वाले होते हैं।
उनके पास वफादारी, आनंद प्राप्ति और व्यसन के मुद्दे हो सकते हैं। कुछ भी गलत होने पर चैलेंजर्स आसानी से बोलने में सक्षम होते हैं। अपनी सहज नेतृत्व क्षमता के बावजूद, वे लोगों के साथ कमज़ोर होने और मज़बूत संबंध विकसित करने के लिए संघर्ष करते हैं। शांतिदूत, ये व्यक्तित्व प्रकार हमेशा संघर्ष से बचने की कोशिश करेगा। वे विरोधी दृष्टिकोणों को तौलने में माहिर होते हैं, लेकिन उन्हें रोमांटिक साझेदारी में अपनी इच्छाओं को व्यक्त करने में कठिनाई होती है। पार्ट दो, अपने गुणों के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए अपने पंखों की संख्या जानना महत्वपूर्ण है। ठीक है, अगर आप मेरे जैसे कुछ भी हैं, तो आपने शायद देखा है कि उनमें से एक से अधिक लोग आपको खुद की याद दिलाते हैं। मैं खुद को परफेक्शनिस्ट मानता हूँ, लेकिन मुझमें कई दूसरे लोगों के गुण भी हैं। फिर भी, यदि आप अन्वेषक के स्वभाव में थोड़ा अधिक हैं तो आप थोड़े अधिक आरक्षित हो सकते हैं। आप सामाजिक व्यस्तताओं से थक सकते हैं, इसलिए आपको अकेले समय चाहिए। पार्ट तीन, आपकी व्यक्तिगत पहचान संख्या आपको दिखा सकती है कि आप दबाव में और सुरक्षित स्थितियों में स्वाभाविक रूप से कैसे प्रतिक्रिया करते हैं। अब हम दो और संख्याओं को देखेंगे जब आपने तीन मुख्य संख्याओं को निर्धारित कर लिया है जो आपके व्यक्तित्व को सर्वोत्तम रूप से दर्शाती हैं। तनाव और सुरक्षा नंबर इस प्रकार हैं। जब आप सुरक्षित होते हैं तो आप अन्य नंबरों की विशेषताओं को अपनाते हैं, जैसा कि नीचे दिखाया गया है। उत्साही पूर्णतावादी, हेल्पर, रोमांस के परफॉर्मर और लॉयलिस्ट, चैलेंजर, रोमांटिक, पूर्णतावादी और अन्वेषक, वफादार मध्यस्थ, मददगार, उत्साही, चैलेंजर और अन्वेषक, कलाकार शांतिदूत। उदाहरण के लिए, एक पूर्णतावादी के रूप में, जब मैं शांत होता हूँ तो मैं उत्साही लोगों के गुण अपनाता हूँ। इसका मतलब है कि जब मैं अपने दायित्वों का ख्याल रखता हूँ या जब मैं दोस्तों के बीच होता हूँ तो मैं आराम करता हूँ। जब भी मैं सुरक्षित महसूस करता हूँ, मैं अधिक आत्मविश्वासी, सामाजिक और साहसी बन जाता हूँ। एक संख्यात्मक बदलाव है जो इस बात से मेल खाता है कि आप कितना तनावग्रस्त महसूस करते हैं। Perfectionist, romantic assist, challenger, performer और पीसमेकर। सहायक अन्वेषक, उत्साही, प्रेम प्रसंग आयुक्त। परफेक्शनिस्ट, परफॉर्मेंस उत्साही और लॉयलिस्ट। खोजी पीसमेकर, लॉयलिस्ट, चैलेंजर। आइए एक पूर्णतावादी का उदाहरण देखें, जिसे काम पर देर से रुकना चाहिए और जो रोमांटिक लक्षण अपनाता है। परिणामस्वरूप वे कम आत्मविश्वास महसूस कर सकते हैं। आलोचना के प्रति उनकी संवेदनशीलता बढ़ सकती है और उदासी अधिक प्रचलित है। अंतिम संयोजन की परवाह किए बिना अपने आप को बेहतर तरीके से जानने के लिए इन दो और संख्याओं को खोजना एक शानदार तरीका है। अब जब आप पूरी तरह से समझ गए हैं कि आप कौन हैं, तो आप अंततः अपने फायदे बना सकते हैं और अपने नुकसान के लिए तैयार हो सकते हैं। क्योंकि हम सभी वास्तविकता में प्रत्येक गुण की अलग अलग अभिव्यक्तियाँ प्रदर्शित करते हैं, मुझे व्यक्तित्व परीक्षण बहुत अविश्वसनीय लगता है। फिर भी एनीग्राम परीक्षा में कम से कम इसे ध्यान में रखने का एक तरीका है, जो मुझे पसंद है। यह विचार कि आपका व्यक्तित्व प्रकार आपको केवल एक बॉक्स में डालने की कोशिश करने के बजाय आपके स्वभाव के बारे में सिखाता है, मुझे लगता है कि मुझे the journey back to you के बारे में सबसे अधिक पसंद आया।